मैच स्टार्ट हो चुका है च्वादी वर्सिज गुजालता बॉलिंग करेंगे रियाज पहली गेंद और यार कर गेंद आउट हो सकते थे यहां पे तेती बल्ले वाजी करें ओपनिंग करने आये हैं आज पहला मैच है इस फाइव ओवर टोर्नामेंट का कि ऊर्षिझ नहीं कर तो टेरりाज काफी अच्छी पॉलिंग करते हैं नाइट मेंगे अच्छी बॉलिंग किई थी थी इनने आज पर molin जेट फिरसे मोखह मिरा इंको और या एको और गेंद डॉर नहीं होगी सिंगल होगा रियाज एक बार फिर से सामना करेंगे वरुन और ये पहली गेंट पेच्छे रण जबद अच्छका एक बार फिर से रियाज सामना करेंगे वरुन बहुत अच्छी गेंट डाट गेंद दो रण करार दिये जाएंगे रियाज एक बार फिर से और एक और शॉट एक और चका रियाज वरुन सामना करते हुए वाइड गेंद काभी महगा साबित होता हुआ यह ओवर रियाज का वाइड वही कर रहा है और वाइड गेंद होगी यह भी रियाज अपना ओवर खत्म नहीं कर पा रहे हैं काफी महगा ओवर साबित हुआ है इनका दो चक्के खाये इनने वरुन ने काफी बिटाई की है रियाज की एक बार फिर से रियाज सामना करेंगे वरुन और यह च्छे रन बहुत महगा ओवर साबित होता हुआ तेइस रन खर्च की हैं रियाज ने अपने पहले ओवर में अश्वय चक्ति आए हैं इनिंग का दूसरा ओवर लेकर सामना करेंगे तेटी और यह चारन हो सकते हैं देखना होगा अंपायर के इशारे का इंतजार करना होगा चारन आपने ओवर की दूसरी गेन शक्ति सामना करेंगे तेटी और यह वाइड होगी वाइड शक्ति एक बार फिर से सामनी और ये च्छे रन तित्ती ऐसी ही गेंद का इंतजार कर रहे थे फार्म में आना चाते हैं बल्ले पे कोई बॉल आ नहीं रही थी खास लेकिन इस बार पूरा फाइदा उठाया शक्ति की इस लूज डिलिवरी का च्छे रन शक्ति एक बार फिर से और एक और वाइड पहली गेंद में दो रन किये थे उसके बाद दो वाइड और एक का खाया है शक्ति ने कुछ खास बॉलिंग नहीं करवा पा रही है जुआदी की टीम और एक और शॉट चार रन शक्ति सामना करेंगे तेती और एक और शॉट बाल अंपायर का वेट कर रहे हैं लेकिन ये लीगल डिलिवरी करार दी गई है और इससे थोड़ी बचत हो जाएगी शक्ति की नहीं तो बहुत मार पाड़ रही थी इनको बाल हो गए यार और ये तेती ने एक और लंबा सा जड़ दिया शक्ति को और ये बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी हो रही है यहाँ पे तेती की तरफ से आप तो बल्ले के बीचों बीच गेंद आ रही है शक्ति सामने है तेती और ये डाट गेंद दो आवर स्कोर 43 निखिल आए है तीसरा आवर लेकर सामने है अरुन वरुन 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 सारी निखिल आपने आवर की पहली गेंद और ये बहुत ही लंबा छक्का जड़ दिया है इनको पहली गेंद में गेंद लाने के लिए कोई गाड़ी बाड़ी भेजने पड़ेगी काफी दूर गया ये शक्का एक बार फिर से निखिल और कैच हो सकता है लेकिन नहीं फिल्टर पैलवान है वो दोड़ते नहीं है ज्यादा एक बार फिर से निखिल और इस बार डाउन दा ग्राउंड के ला एक रन के लिए निखिल सामने है तित्ती और ये गेंद की एक और चक्का काफी दुलाई हो रही है यहां पर निखिल की निखिल सामने तित्ती और आज हो आसा लगा कि अज था लेकिन डॉट गेंद और निखिल एक बार फिर सामने है तित्ती तित्ती ने इनको तारा मंडल पहुचा दिया एक बार फिर से और एक बार फिर से निखिल सामने तित्ती और बाहिस का रन 66 रन हो चुके हैं तीन अवरों में बहुत ज्यादा स्कोर कर दिया यह तो अगर पांच अवर में भी होते तो भी डिफेंडेबल चेज होता लेकिन नए बालर पूछना होगा इनका नाम असलम आये हैं बालिंग करने के लिए सामना करेंगे तित्ती चुथे और की पहली गेंद देखना होगा क्या करेंगे ओ वाइड गेंद एक बार फिर से डाउन डग्राउंड और रन आउट हो सकते थे यहां पर बहुत अच्छी फिल्टिंग यहां पर विक्की की और आउट हो सकते थे यहां पर तित्ती लेकिन अस्रम अच्छा अवर करते हुए राहिल आए हैं दूसरे बल्ले बाज स्ट्राइक पे काफी अच्छी गेंद बाजी होती हुए अस्रम के द्वारा और एक और डॉट काफी किफायती अवर माना जाएगा यह मैच विनिंग स्पेल माना जाएगा इनका अस्रम एक बार फिर से और एक और विकेट हो सकती है फिल्टर दोड़ते वे बाल के नीचे लेकिन उनके लिए मुश्किल होगा क्योंके आगे बहुत छोटा सा नाला है लेकिन काफी मुश्किल है बाल पकड़ना अस्रम और बोल कर दिया इनने बहुत ही अच्छी गेंद बाजी मैच विनिंग स्पेल करते हुए यहां पे चुआदी के लिए बिश्चू आये हैं बॉलिंग करने के लिए अपना पांच वेवर का पहली गेंद और तेती ने जड़ दिया एक और चका काफी दुलाई कर र अब मुश्किन जड़ दिया यहां पे बहुत उंची गेंद गी थी दो रन दोड़ के मुकमल कर लिए तेती ने तीसरी गेंद करेंगे और एक और चका कि तेती बहुत मार रहे हैं अच्छ और एक और बाल सामने तेती दो गेंदे लगाता डाट कर चुके हैं एक बार फिर से और स्टेपिंग करके ऑफ साइड के उपर से छका बहुत ही जबर्दस बल्ले बाजी कर रहे हैं यहां पे तेती बहुत ही मार चलाई है इनने सभी गेंद बाजूं को सिवाए असलम के उनने बहुत अच्छ अच्छ ओवर किया और एक बार फिर से एक बार फिर से चार रन ऑफ साइड की जानिब खेला था चार रन होंगे पांच गेंदू अगरू में 96 रन स्कूर किया है च्वादी को यहां पे 97 रन चेस करना होगा संनी आया है बालिंग करने सेकंड इनिंग की पहली गेंद और लोश कर रहे है सामना पहली गेंद डॉट टिका भाई का कहना है कि यह लोश को बाल नहीं दिखी संनी की बाल इतनी तत्ती नहीं लगी हमें लेकिन अच्छी गेंद बाजी करते हैं यह बी संनी एक बार फिर से सामने है लोश और यह डाउन दा ग्राउंड एक रन होगा इन्स आए हैं बैटिंग करने सामने संनी बालिग कर रहे हैं और एक और डाट होगी तकरीब अपर लग रहा है करना है काफी बड़ा टार्गेट है मार की बनेगा ऐसे नहीं बनेगा डॉट करके 16 छक्के लगाने होंगे यहां पर लोशोर इंस को लेकिन सन्नी का मूर निया एक भी देने का एक बार फिर से सन्नी एक ओर डॉट इंस को नहीं दिख रही है गेंद एक बार फिर से सन्नी अपने ओवर की लास्ट गेंद वाइड गेंद होगी है सन्नी अपने ओवर की लास्ट गेंद लेकर आते हुए सामरे इंस हैं और फिर से उनके बल्ले पे बॉल नहीं आया एक और डॉट और ओवर समाप्त मात्र दो रण बने हैं इस ओवर में दो नहीं तिन शाशु आये हैं दूसरा आवर करने हैं और ये लोश्य को भी फसाल हैं इपर से स्लोवर गेंद करके श्याशू एक और फिर से सामने लोश्य justore पहला छक्का अलुश के बल्ले से थोड़ा कॉंफिडेंस आया होगा अब ही पंद्रा छक्के और और बाकी है शाशू एक बार फीर से सामने है रोश और एक और छक्का हो सकता यह लेकर नहीं अच्य फेल्डिंग यहां पर मां पर फ्र sad इन्स सामना करेंगे वाइड गेंद एक बार फिर से शाशू सामने हैं इन्स और छे रान आगे गेंद की और इसको पूरा फाइदा उठाया इन्स ने पहला चक्का इनके बल्ले से भी बहुत चक्के चाहिए अभी एक बार केट से और एक और लंबा चक्का होगा ये शायद असा लग रहा है अंपायर का इशारा देखना होगा दो रण बहुत बड़ी शौट थी लेकिन और शाशी सामने है इन्स और एज किया यहां पे यॉर्कर लेंद गेंद थी दो अवर उन्नीस रन वरुन आये हैं अपने स्पेल का पहला अवर और इनिंग का तीसरा अवर लेकर पहली गेंद पे चोका लगाया है इन्स ने इस तेशलन हो चुका है स्कूर काफी मुश्किल होगा यहां से इतना बड़ा स्कूर चेज करना अभी भी 60 प्लस स्कूर चेज करना है और मात्र सत्रां गेंदे रही है और एक बार फिर से कैच हो सकता है लेकिन नहीं बाउंडरी इंस आ और एक और शॉट एक और शॉट एक ओर सब्सक्राइब इन नुँच्च्च के वहां जितने के लिए काफी महंगा साबित होता हुआ ये और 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 शक्का एक बार फिर से और डाड़ेंट स्कूर स्कूर वाजू देखो गोगा आये बालिंग करने के लिए सामने लुष है और गोगा ओक्या ब्लॉक होल में गेंद लुष को दिखी नहीं यह बाग क्या हुआ है और एक बार फिर से गोगा टिली गेंद और यह डाड़ गेंद गुजर कश्मिन जिसको समझ आए बात है एक बार फिर से गोगा और किसी बहुने नहीं दिया और से योटर्स बार फिर से गोगा अपनी बॉलों से नचा रहे हैं सब को ओवर हो चुका है तित्ती आए लास्ट ओवर लेकर एक रन के लिए खेल दिया लुशने और फिल्डर भी थोड़े टिल ले हो गए हैं तित्ती एक बार फिर से सामने अनीज है और डॉट तित्ती एक बार फिर से और स्लोवर गेंद पता है नहीं चला नहीं इसको और लग रहा है ये मैच बजालता के टीम जीत चुकी है अब ये सिर्फ फॉर्मेलिटी ज रह चुकी है कुछ गेंदे भी रही है पचास से ज़्यादा रन स्कॉर करना है अभी भी जो के इंपॉसिबल सा लग रहा है ति और एक और डॉट ति नहीं देखने दे रहे हैं शाहिद को इसके साथ ही मैच जीत चुकी है बजालता की टीम चुआदी बार हो चुकी है टोनमेट से